हापुड़ जनपद की तीर्थनगरी गढ़मुक्तेश्वर में तेरह वर्षीय दलित किशोरी का अपहरण कर सामूहिक दुष्कर्म का मामला सामने आया है। आरोप है कि तेरह वर्षीय किशोरी जब खेत पर जा रही थी, तभी चार युवकों ने किशोरी का अपहरण कर लिया और उसको खींचकर गन्ने के खेत में ले गए और फिर उसके साथ गैंगरेप की वारदात को अंजाम दिया। चारों आरोपी किशोरी को बेहोशी की हालत में खेत में छोड़कर फरार हो गए। मामला सामने आने के बाद पुलिस ने चारों आरोपियों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया। वहीं पुलिस ने इस मामले में अब तक तीन आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है, जिनसे पुलिस पूछताछ कर रही है। वहीं तीर्थनगरी में तेरह वर्षीय किशोरी के साथ हुए सामूहिक दुष्कर्म की वारदात से एंटी रोमियो और महिला सुरक्षा की पोल खुल गई है। दरअसल आपको बता दें कि मामला थाना गढ़मुक्तेश्वर क्षेत्र का है, जहां जानकारी के अनुसार शनिवार को दोपहर को तेरह वर्षीय दलित किशोरी गांव के पास ही खेत पर जा रही थी। तभी चार युवकों ने किशोरी को खेत पर जाते देख लिया और उसको रास्ते में खींचकर गन्ने के खेत में ले गए, जहां चारों ने किशोरी के साथ सामूहिक दुष्कर्म की वारदात को अंजाम दिया। तेरह वर्षीय मासूम चिल्लाती रही और रहम की भीख मांगती रही, लेकिन आरोपियों ने किशोरी की एक ना सुनी और सामूहिक दुष्कर्म की वारदात को अंजाम देते रहे। सामूहिक दुष्कर्म करने के बाद चारों आरोपी मौके से फरार हो गए। बेहोशी की हालत में पीड़िता काफी देर तक जंगल में पड़ी रही और जब पीड़िता की तलाश की गई और पीड़िता गन्ने के खेत में मिली, जिसे देख पीड़िता के भाई के पैरों तले जमीन खिसक गई और बेबस भाई पीड़िता को अपनी शर्ट में लपेटकर अपने घर लाया। घर आने के बाद पीड़िता ने आप बीती अपने परिजनों को बताई, जिसके बाद परिजन पीड़िता को लेकर पुलिस के पास पहुंच गए और पुलिस से न्याय की गुहार लगाई।
मुझे, मैं कल शाम बाहर था, मुझे जानकारी मिली कि किसी दरिंदों ने कोई दरिंदगी की है। तुरंत मेरा मेरा संगठन, मेरे पार्टी के कार्यकर्ता तुरंत उस बच्ची को प्रोटेक्शन देने के लिए, उस परिवार को प्रोटेक्शन देने के लिए उसे न्याय मिले, तुरंत लगे। थाने ले जाकर के उसकी रिपोर्ट कराई, रात ही उसकी डॉक्टरी कराई है, डॉक्टरी की रिपोर्ट आ जाएगी और जो शनाख्त हुई थी, जो नाम बताए गए थे, चार नाम बताए थे, उसमें तीन गिरफ्तारी हो गई रात ही, उनको जेल भेज रहे हैं। और बच्ची के साथ जिस प्रकार की घटना घटी है, हम सब लोग, हमारी सरकार, हमारी पार्टी, हमारे जिलाध्यक्ष जी, सारा संगठन सब इस परिवार के साथ हैं, उसके साथ पूरी संवेदना है, बच्ची के साथ पूरी संवेदना है।
मामला सामने आने के बाद पुलिस ने तत्काल पीड़िता को मेडिकल के लिए भेज दिया और चारों नामजद आरोपियों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया। पुलिस ने तत्काल मुकदमा दर्ज कर चारों आरोपियों की पूरी तलाश की।
आज रात्रि को थाना गढ़मुक्तेश्वर में एक व्यक्ति ने तहरीर दी है कि उसकी बच्ची के साथ दुष्कर्म हुआ है। बच्ची का तत्काल मेडिकल कराया गया, तहरीर पर मुकदमा पंजीकृत कर लिया गया है तथा दो नामजद अभियुक्तों को पुलिस ने हिरासत में ले लिया है। सारी वैधानिक कार्रवाई की जा रही है।
पुलिस द्वारा चलाए गए सर्च ऑपरेशन में पुलिस ने चारों में से तीन अपराधियों को गिरफ्तार कर लिया, जिनसे पुलिस पूछताछ कर रही है। INBCN news के लिए हापुड़ से अनिल कश्यप की रिपोर्ट।